आईजीएल के बारे में डिस्कस किया था, फिर एमजीएल के बारे में डिस्कस किया था और गुजरात गैस के बारे में मैंने आपको बताया था। और ये सभी स्टॉक एक ही सेक्टर से आते हैं, that is oil and gas, और ये स्टॉक भी उसी सेक्टर का है। तो सेक्टर ऊपर जा रहा है, स्टॉक ब्रेकआउट दे रहा है, तो ऐसे केसेस में प्राइस के ऊपर जाने की जो प्रोबेबिलिटी होती है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। हाय एवरीवन, इस वीडियो में हम लोग कुछ ऐसे F&O स्टॉक के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं जहां पर हमें लास्ट वीक एक काफ़ी बेहतरीन ब्रेकआउट देखने को मिला है और अगर ये स्टॉक ब्रेकआउट के डायरेक्शन में अगर मूवमेंट को कंटिन्यू करता है तो हमें आने वाले समय में एक अच्छा रिटर्न देखने को मिल सकता है। अब बात करते हैं स्टॉक की। पहला स्टॉक है हमारे पास ICICIPRULI का और ये रहा इसका चार्ट। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर रीजन को फाइंड आउट करते हैं कि हमने इस स्टॉक को क्यों सिलेक्ट किया है, क्या हमारा एंट्री प्राइस होगा, क्या स्टॉप लॉस होगा और क्या हमारे पॉसिबल टारगेट हो सकते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं जो यहाँ पर मैं टाइम फ्रेम यूज कर रहा हूँ वो है वीकली का। लास्ट टाइम हमने इसको डिस्कस किया था 600 के आसपास और अभी जो ये ट्रेड कर रहा है अराउंड 645 के आसपास, अराउंड 7% का आपको रिटर्न देखने को मिला होगा। बट कोई बात नहीं, अगर आपने लास्ट टाइम अगर मिस कर दिया था तो हो सकता है कि आपको इस बार एक अच्छा रिटर्न देखने को मिल जाए। बट सबसे पहले रीजन और एक यहाँ पर सिंपल सा सप्लाई जोन और you can also say that resistance. और अभी सिर्फ और सिर्फ आपको इस जोन पर फोकस करना है कि प्राइस किस तरह से बिहेव करता है जब भी प्राइस इस लेवल के पास आता है। आप यहाँ पर देख सकते हैं प्राइस इस लेवल को टच करता है, डाउन साइड में काफ़ी अच्छा move. Again price same level को टच करता है, डाउन साइड में एक काफ़ी बेहतरीन move. Again price same level को टच करता है, डाउन साइड में एक काफ़ी अच्छा move. Again price same level को टच करता है, डाउन साइड में एक काफ़ी अच्छा मूव। आप यहाँ पर देख सकते हैं इसने एक काइंड ऑफ इवनिंग स्टार बनाया एंड डाउन साइड में एक काफ़ी अच्छा मूव। प्राइस यहाँ पर आता है, ऑलमोस्ट 3 वीक कंसोलिडेट करता है एंड लास्ट वीक में हमें इसका एक, एक ब्रेकआउट देखने को मिल रहा है। तो इसे हम लोग कहते हैं रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट। तो पहला रीजन इस स्टॉक को जो सिलेक्ट करने का है वो है रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट। आप यहाँ पर ये भी नोटिस करेंगे कि ये जो 633 का जो लेवल है ये लास्ट टाइम हमें नवंबर 21 में देखने को मिला था। ऑलमोस्ट 3 इयर्स के बाद हमें इस लेवल का एक ब्रेकआउट होते हुए दिख रहा है। तो इसे हम लोग कहते हैं मल्टी ईयर का ब्रेकआउट। अगर कोई भी लेवल अगर एक साल के अगर बाद ब्रेक होता है तो उसे हम लोग कहते हैं मल्टी ईयर का ब्रेकआउट। अब बात करते हैं लेवल्स की। तो अगर ये स्टॉक 650 के अगर ऊपर जाता है तो हमें अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस होगा प्रीवियस स्विंग लो जो क्या रहा है सिक्स हंड्रेड रुपीज क्लोजिंग बेसिस पर। अब बात करते हैं टारगेट की। हमारा फर्स्ट टारगेट होगा 680 का, सेकंड टारगेट है 723 का एंड इसके बाद ये जो स्टॉक है अपने ऑल टाइम हाई की तरफ चला जाएगा। अब आइए डिस्कस करते हैं नेक्स्ट स्टॉक और ये है LALPATHLAB का।
तो लास्ट वीक में हमने देखा है कि pharma sector and health care sector काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। तो ये जो दो सेक्टर है आप उस पर नज़र बना के रखिए, हो सकता है कि आपको आने वाले समय में एक अच्छा रिटर्न देखने को मिल जाए। तो आप यहाँ पर नोटिस करेंगे लास्ट टाइम हमने इसको डिस्कस किया था समवेयर अराउंड 2550 के आसपास और अभी जो ये ट्रेड कर रहा है अराउंड 2930 के आसपास। तो काफ़ी बेहतरीन आपको रिटर्न्स देखने को मिला था। उतना ही नहीं, हमने इसके ब्रेकडाउन पर भी डिस्कस किया था और हमें डाउन साइड में भी काफ़ी बेहतरीन मूव देखने को मिला था। अब बात करते हैं कि आज हमने इसको क्यों सेलेक्ट किया है। याद रखिएगा जो मैं यहाँ पर टाइम फ्रेम यूज कर रहा हूँ वो वीकली ही है। अगेन एक सिंपल सा रेजिस्टेंस और अगेन आपको सिर्फ और सिर्फ इस जोन पर फोकस करना है कि प्राइस किस तरह से बिहेव करता है जब भी इस लेवल के पास आता है। आप यहाँ पर देख सकते हैं प्राइस नीचे से ऊपर की तरफ जाता है, सेम लेवल को टच करता है, डाउन साइड में एक move. Again price almost same level को टच करता है, डाउन साइड में एक काफ़ी बेहतरीन मूव। अगेन प्राइस इस लेवल को टच करता है, डाउन साइड में एक काफ़ी बेहतरीन मूव। यहाँ पर आप देख सकते हैं प्राइस इस लेवल को टच करता है, डाउन साइड में एक मूव, बट लास्ट वीक में हमें इसका एक ब्रेकआउट होते हुए दिख रहा है। तो इसको कुछ इस प्रकार से समझिए, जो हेल्थ केयर और फार्मा सेक्टर है वो ऊपर जा रहा है और जो LALPATHLAB है वो ब्रेकआउट दे रहा है, क्योंकि LALPATHLAB भी उसी सेक्टर में आता है। तो सेक्टर ऊपर जा रहा है, स्टॉक ब्रेकआउट दे रहा है, तो ऐसे केसेस में प्राइस के ऊपर जाने की जो प्रोबेबिलिटी होती है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। तो इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का जो रीजन है वो है रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट। अब बात करते हैं लेवल्स की। तो अगर ये स्टॉक 2950 के अगर ऊपर जाता है तो हमें अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस होगा प्रीवियस स्विंग लो जो कह रहा है two six six zero rupees closing basis पर। हमारा फर्स्ट टारगेट होगा 3250 का, सेकेंड टारगेट है 3420 का एंड थर्ड टारगेट है बस 3750 का। अब आइए डिस्कस करते हैं नेक्स्ट स्टॉक और ये है LUPIN का और ये रहा इसका चार्ट। तो लास्ट टाइम हमने इसको डिस्कस किया था समवेयर अराउंड 1325 के आसपास और अभी जो स्टॉक रेट कर रहा है अराउंड 1775 के आसपास। तो काफ़ी बेहतरीन आपको रिटर्न्स देखने को मिला होगा और हमने इस वाले ब्रेकआउट पर भी डिस्कस किया था। तो अभी इस कैंडल को ध्यान से देखिए कि इसका जो हाई था वो था 1728, तो मैंने बोला होगा 1730 और 1735 और हमारा कभी भी लेवल ही नहीं आया। तो मैक्सिमम लोग यही गलती करते हैं कि अगर कोई लेवल दिया है ना तो उसको वेट नहीं करते और उसको मार्केट ऑर्डर पर ऑर्डर को प्लेस कर देते हैं और वैसे केसेस में उनको लॉस हो जाता है। तो एक बात ध्यान रखिए कि अगर आपको मार्केट से अगर प्रॉफिट बनाना है तो आपको सही लेवल पर इंटर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। गलत लेवल पर इंटर करेंगे कभी भी प्रॉफिट नहीं बनने वाला है। और अगर आपने इस लेवल का वेट किया होगा तो लास्ट वीक में आपको काफ़ी बेहतरीन प्रॉफिट देखने को मिला होगा। बट कोई बात नहीं, अगर आपने लास्ट टाइम अगर मिस कर दिया था तो हो सकता है कि आपको इस बार एक अच्छा रिटर्न देखने को मिल जाए। बट सबसे पहले रीजन, आप यहाँ पर नोटिस करेंगे कि ये जो स्टॉक था काफ़ी लंबे समय से इस छोटे से रेंज में ट्रेड कर रहा था। इस रेंज को हम लोग कंसोलिडेशन जोन और बॉक्स पैटर्न कहते हैं। एंड लास्ट वीक में हमें इसका एक breakout होते हुए दिख रहा है। तो पहला रीजन इस स्टॉक को जो सिलेक्ट करने का है, आइदर कंसोलिडेशन जोन और बॉक्स पैटर्न का breakout. आप यहाँ पर यह भी नोटिस करेंगे कि जो लास्ट वीक का जो वॉल्यूम है वो प्रीवियस वीक के कंपैरिजन में ज़्यादा है। दैट मीन्स कि इस breakout को वॉल्यूम भी सपोर्ट कर रहा है। तो एक कंसेप्ट आप हमेशा ध्यान में रखना कि अगर प्राइस बढ़ रहा है विथ इंक्रीमेंट इन वॉल्यूम, तो ये जो साइन होता है ये होता है बुलिशनेस का, और ऐसे केसेस में प्राइस के ऊपर जाने की जो प्रोबेबिलिटी होती है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। Again I am talking about probability not guarantee, तो इस बात को ध्यान में रखिएगा। अब आप यहाँ पर नोटिस करेंगे कि ये जो अराउंड 1700 का जो लेवल है ये लास्ट टाइम हमें अगस्त 2016 में देखने को मिला था एंड ऑलमोस्ट 8 इयर्स के बाद हमें इसका एक breakout होते हुए दिख रहा है। तो इसे हम लोग कहते हैं मल्टी ईयर का breakout. अगर कोई भी breakout अगर एक साल के अगर बाद होता है तो उसे हम लोग कहते हैं मल्टी ईयर का breakout. तो सेकंड रीजन इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का है वो है मल्टी ईयर का breakout. और जैसा कि मैंने अभी आपको बताया LALPATHLAB के केस में कि जो फार्मा सेक्टर और जो हेल्थ केयर सेक्टर है वो काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं और ये स्टॉक भी फार्मा सेक्टर का ही है। तो आने वाले वीक में आप फार्मा सेक्टर और हेल्थ केयर सेक्टर स्टॉक जो है उसको वॉच लिस्ट में रखिए और जो breakout दे रहे हैं उनको भी वॉच लिस्ट में रखिए, वहां पर आपको बड़े मूव्स देखने को मिल सकते हैं। अब बात करते हैं लेवल्स की। तो अगर ये स्टॉक 1800 के अगर ऊपर निकलता है तो हमें अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस होगा प्रीवियस स्विंग लो जो कह रहा है 1640 रुपीज क्लोजिंग बेसिस पर। अगर बात करेंगे टारगेट की तो हमारा फर्स्ट टारगेट होगा 1875 का, सेकेंड टारगेट है 1980 का एंड थर्ड टारगेट है बस 2125 का। अब आइए डिस्कस करते हैं नेक्स्ट स्टॉक और ये है LAURUSLABS का और ये रहा इसका चार्ट। तो आइए सबसे पहले रीजन को फाइंड आउट करते हैं कि हमने इसको क्यों सेलेक्ट किया है। तो आप यहाँ पर नोटिस करेंगे कि लास्ट टाइम हमने इसको डिस्कस किया था समवेयर अराउंड 350 के आसपास और अभी जो ये ट्रेड कर रहा है अराउंड 480 के आसपास। तो काफ़ी बेहतरीन आपको रिटर्न्स देखने को मिले होंगे। बट कोई बात नहीं, अगर आपने लास्ट टाइम अगर मिस कर दिया था तो हो सकता है कि आपको इस बार एक अच्छा रिटर्न देखने को मिल जाए। बट सबसे पहले रीजन और एक सिंपल सा चैनल पैटर्न, और आप यहाँ पर नोटिस कर सकते हैं कि ये जो स्टॉक था काफ़ी लंबे समय से इस चैनल में ट्रेड कर रहा था एंड लास्ट वीक में हमें इसका एक breakout होते हुए दिख रहा है। तो इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का जो रीजन है वो है चैनल पैटर्न का breakout. उतना ही नहीं, आप यहाँ पर यह भी नोटिस कर सकते हैं कि जो लास्ट वीक का जो वॉल्यूम है वो प्रीवियस कई वीक के कंपैरिजन में कई गुना ज़्यादा है। दैट मीन्स कि इस breakout को वॉल्यूम भी सपोर्ट कर रहा है। तो हमेशा ऐसे स्टॉक पर नज़र बना के रखें और ये स्टॉक भी फार्मा सेक्टर में ही आता है, फार्मा और हेल्थ केयर सेक्टर में ही आता है, तो इस स्टॉक पर भी नज़र बना के रखें। अब बात करते हैं लेवल्स की।
तो अगर ये स्टॉक 485 के अगर ऊपर जाता है तो हमें अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस होगा प्रीवियस स्विंग लो जो क्या रहा है four twenty five rupees closing basis पर। हमारा फर्स्ट टारगेट होगा 505 का, सेकेंड टारगेट है 550 का एंड थर्ड टारगेट है हमारे पास 610 रुपीज़ का। अब आइए डिस्कस करते हैं आज का लास्ट स्टॉक और वो है ONGC का, और ये रहा इसका चार्ट। तो अगेन सबसे पहले रीजन को फाइंड आउट करेंगे। तो अगर आप मेरी वीडियोस देखते होंगे तो आपको पता होगा कि रिसेंटली हमने IGL के बारे में डिस्कस किया था, फिर MGL के बारे में डिस्कस किया था और गुजरात गैस के बारे में मैंने आपको बताया था। और ये सभी स्टॉक एक ही सेक्टर से आते हैं, that is oil and gas, और ये स्टॉक भी उसी सेक्टर का है। तो इसमें अभी क्या है कि एक breakout आने की जो प्रोबेबिलिटी है वो बन रही है। दैट मीन्स कि अभी यहाँ पर breakout नहीं आया, लेकिन आप इस स्टॉक को वॉच लिस्ट में रखें क्योंकि ये काफ़ी क्लोज ट्रेड करा अपने breakout लेवल के आसपास। तो लास्ट टाइम हमने इसको डिस्कस किया समवेयर अराउंड 175 के आसपास, फिर 185 के आसपास, फिर 200 रुपीज़ के आसपास, और अभी जो ये ट्रेड कर रहा है अराउंड 290 के आसपास। तो काफ़ी बेहतरीन आपको रिटर्न्स देखने को मिले हैं। अब बात करते हैं कि आज हमने इसको क्यों सिलेक्ट किया है। तो आप यहाँ पर नोटिस कर सकते हैं कि ये जो स्टॉक था काफ़ी लंबे समय से एक छोटे से रेंज में ट्रेड कर रहा है और इस रेंज को हम लोग कंसोलिडेशन जोन और बॉक्स पैटर्न कहते हैं। और यहाँ पर ये कंसिस्टेंटली एक रेजिस्टेंस फेस कर रहा है अराउंड 300 लेवल के आसपास। तो अगर ये स्टॉक अप साइड में अगर ब्रेक करता है तो आपको आने वाले समय में एक अच्छा रिटर्न देखने को मिल सकता है। अगर मैं चार्ट को श्रिंक करता हूँ तो आप यहाँ पर ये भी देखेंगे कि जब ये 300 का लेवल जब ये ब्रेक करेगा तो ये मल्टी ईयर का breakout देगा और वो breakout होगा ऑलमोस्ट 10 ईयर्स के बाद। तो आप इस स्टॉक को वॉच लिस्ट में रखिए और अगर ये स्टॉक 300 के अगर ऊपर जाता है तो हमें एक अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। हमारा स्टॉप लॉस होगा प्रीवियस स्विंग लो जो कह रहा है two seventy rupees, that is around ten percent। और हमारा फर्स्ट टारगेट होगा इसका ऑल टाइम का हाई, that is around 315 and इसके बाद ये जो स्टॉक है अपने ऑल टाइम हाई की तरफ चला जाएगा। तो देखिए इस स्टॉक को जो सिलेक्ट करने का जो रीजन है, पहला ये रेजिस्टेंस के पास है, दूसरा काफ़ी क्लोज ट्रेड करा है अपने ऑल टाइम हाई के पास, और तीसरा ऑयल एंड गैस सेक्टर जो है वो काफ़ी अच्छा लग रहा है, मतलब काफ़ी अच्छे मूव्स दे रहे हैं। तो ऐसे स्टॉक पर हमेशा नज़र बना के रखें। तो आई होप कि आपको इस वीडियो को सीखने को मिला होगा। Thanks for watching.